गाइस अगर आपको कम बजट में एक अच्छा पीसी परचेस करना है तो आप एचपी कंपनी का इलाइट डेस्क मॉडल का ये पीसी कंसीडर कर सकते हैं। इस पीसी का कॉन्फ़िगरेशन और इसका जो प्राइस है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। गाइस ये पीसी मैंने Amazon से परचेस किया है, इसका प्राइस मुझे पड़ा है तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे।
जब मैंने ये पीसी परचेस किया था उस मॉडल में डीवीडी राइटर नहीं था, लेकिन अभी जो मॉडल अवेलेबल है जो कि आप देख रहे हैं इसमें डीवीडी राइटर भी आपको मिल जाएगा।
गाइस मैं आपको एक बार कंपैरिजन दिखा देता हूं कि अगर आप एक चौदह पंद्रह हजार रुपए में पीसी असेंबल करवाएंगे तो उसमें आपको क्या मिलेगा और इसमें आपको क्या मिलेगा। अगर आप एक पीसी असेंबल करवाएंगे तो आप इस तरह का कोई एक कैबिनेट खरीदेंगे, लगभग चौदह पंद्रह सौ रुपये आपको कैबिनेट प्लस एसएमपीएस का पड़ जाएगा। और उसके साथ आपको इस तरह का कूलर फैन लगाना पड़ेगा, ये इसका एसएमपीएस है, इस तरह का एसएमपीएस आपको लगाना पड़ेगा। और इस तरह का मदरबोर्ड आपको Zebronics या फिर इस तरह के जो कंपनीज हैं जिनके मदरबोर्ड के प्राइस कम है, इस तरह का कोई भी मदरबोर्ड आपको लगाना पड़ेगा। ये देखिए गाइस, और ये जो गाइस कैबिनेट होते हैं इसमें कुछ नहीं रहता, ये बस टीन का डब्बा है, बहुत ही हल्के होते हैं। लेकिन ये जो इसका जो कैबिनेट है ये बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी का है, ये काफी भारी भी है। और इसमें जो पोर्ट्स आपको मिलेंगे वो भी ज्यादा मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर इसके सामने देखिए चार यूएसबी पोर्ट आपको मिल जाएंगे। दो आपको मिलेंगे 3.0 के और दो मिलेंगे नॉर्मल 2.0 के। और इसके ठीक नीचे देखिए यहाँ पर एक पावर स्विच है, ये देखिए गाइस ऑन करने के लिए। और अगर इसके पीछे के पोर्ट्स की बात करें तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऊपर दो पोर्ट मिल जाएंगे, जो कि पी एस टू माउस और पी एस टू कीबोर्ड के लिए है। ये कीबोर्ड का पोर्ट है, ये माउस का पोर्ट है। यहाँ पर आपको दो यूएसबी पोर्ट मिल जाएंगे, यहाँ पर आपको एक लैन पोर्ट मिल जाएगा, यहाँ पर आपको दो और पोर्ट मिल जाएंगे जो कि आपके उतने काम नहीं आएंगे। और यहाँ पर देखिए गाइस वीजीए पोर्ट है, ये सीरियल पोर्ट है। और यहाँ पर आपको दो और 3.0 यूएसबी पोर्ट मिलेंगे और दो नॉर्मल पोर्ट मिलेंगे। यहाँ पर आपको ऑडियो और माइक का पोर्ट मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए एसएमपीएस में पावर जैक लगाने के लिए ये इसका पोर्ट है। गाइस इसमें आपको टोटल आठ यूएसबी पोर्ट मिल रहे हैं, यहाँ पर चार यानी कि पीछे चार और यहाँ पर सामने की तरफ चार। और अगर आप इस तरह का पीसी असेंबल करवाएंगे तो आपको मदरबोर्ड पे, एसएमपीएस पे, इन सारी चीजों पे आपको एक साल की वारंटी मिलेगी। और इस पीसी में आपको सिक्स मंथ की सेलर की तरफ से वारंटी मिल जाएगी और साथ ही आपको सेवन डेज का रिप्लेसमेंट भी मिलेगा। इसमें मिनी टू मीडियम साइज के जितने भी गेम्स हैं, जिन गेम्स में ग्राफिक्स कार्ड की जरूरत नहीं पड़ती, वो सारे गेम बहुत ही अच्छी तरह से चल जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आपके रेगुलर जो काम होते हैं वो सब कुछ बहुत अच्छे से हो जाएगा। यहाँ तक कि अगर आप वीडियो एडिट वगैरह करना चाहते हैं, अगर आप नॉर्मल इसमें फोटोशॉप का काम करना चाहते हैं, वो सब काम बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगा गाइस। और इसका एक और मॉडल है, वो आई फाइव प्रोसेसर के साथ आता है।
जो पीसी मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें I three fourth generation का प्रोसेसर लगा हुआ है, लेकिन इसमें आई फाइव सिक्स जनरेशन का प्रोसेसर है, साथ में आठ जीबी रैम है और दो सौ छप्पन जीबी का एस एस डी भी है। वैसे इन दोनों पीसी का परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है, लेकिन फिर भी अगर आपका बजट थोड़ा सा ज्यादा है तो आप ये आई फाइव का सिक्स जनरेशन का पीसी ले सकते हैं, यह और थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा।
तो गाइस मेरा जो कंक्लूजन है वो यही है कि अगर आपको पीसी एक बनवाना है, आपका बजट कम है, आपका चौदह पंद्रह हजार रुपए तक का बजट है, तो आप इस तरह का पीसी ले लीजिएगा। क्योंकि अगर इन दोनों में हम कंपेयर करें तो ये पीसी मच बेटर है।
एज कंपेयर टू इस तरह का पीसी अगर आप ये सारे मदरबोर्ड देके असेंबल करवाते हैं, इस तरह के कंपोनेंट देके, तो उस हिसाब से ये पीसी आपको बहुत ही ज्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के देगा। इसमें आई थ्री फोर्थ जनरेशन का प्रोसेसर है, चार जीबी का रैम है और फाइव हंड्रेड जीबी का हार्ड डिस्क है। गाइस ये एचपी कंपनी के फुल Branded PC होते हैं जो कि आपको बहुत ही अच्छे कंडीशन में Amazon पे मिल जाते हैं। गाइस मैं आपको इस पीसी का जो इंटरनल कंडीशन है वो भी एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए इसका जो कवर है वो कुछ इस तरह से खुलता है। ये देखिए गाइस ये खुल गया। अब गाइस आप देख सकते हैं ये एचपी कंपनी का Branded PC है, तो इसके अंदर जो भी पार्ट्स लगे हुए हैं वो सारे एचपी कंपनी के ही हैं। ये देखिए गाइस ये है एसएमपीएस। यहाँ पर देखिए हार्ड डिस्क लगा हुआ है डब्ल्यू डी कंपनी का फाइव हंड्रेड जीबी का। और यहाँ पर देखिए गाइस ये इसका मदरबोर्ड है, ये मदरबोर्ड भी एचपी कंपनी का ही है। इसके अंदर जो मदरबोर्ड है इसका साइज बहुत ही बड़ा है और इसमें रैम लगाने के लिए चार स्लॉट दिए गए हैं। इसमें फिलहाल एक ही चार जीबी का रैम लगा हुआ है। आप चाहे तो इसे अपग्रेड करके सिक्सटीन जीबी या फिर थर्टी टू जीबी भी कर सकते हैं। ये अप टू थर्टी टू जीबी तक सपोर्ट करेगा। गाइस वैसे तो इस पीसी का स्पीड बहुत ही ज्यादा अच्छा है, लेकिन फिर भी अगर आप इसे और ज्यादा फास्ट बनाना चाहते हैं तो इसमें बस एक एसएसडी लगा दीजिएगा। ये एसएसडी आपको लगभग नौ सौ से हजार रुपए तक मिल जाएगा। बस इतना ही खर्चा आपको करना है, आपका ये पीसी रॉकेट बन जाएगा। और गाइस इस पीसी की जो सबसे अच्छी बात है, पहली बात तो इसका कूलिंग सिस्टम बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कूलर इसमें लगाया हुआ है। ये देखिए गाइस ये पूरा तांबे का बना हुआ है ताकि ये प्रोसेसर बहुत अच्छी तरह से ठंडा रहे। और इसका जो एस एम पी एस है ये एचपी कंपनी का है, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी का है, जो हम नॉर्मल एसएमपीएस यूज करते हैं उसके कंपेरिजन में। आपको मैं एक बार अच्छे से दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस, अगर आप चौदह पंद्रह हजार रुपए के बजट में कोई पीसी असेंबल करवा रहे हैं तो फर्क सिर्फ इतना है कि उस पीसी में आपको एक साल की वारंटी मिलेगी और ये जो पीसी है इसमें आपको छह महीने की वारंटी मिलेगी सेलर की तरफ से, जिस भी सेलर से आप ये पीसी परचेस करेंगे Amazon के थ्रू। और इस पीसी में आपको सेवन डेज की रिप्लेसमेंट भी मिल जाती है। आप सात दिन के अंदर आपको पीसी पसंद ना आया या फिर अगर पीसी में कोई प्रॉब्लम आपको लगा तो आप इसे रिप्लेस भी कर सकते हैं। ये पीसी मच बेटर है एज कंपेयर टू कोई भी अगर आप पंद्रह सोलह हजार रुपए में पीसी असेंबल करवा रहे हैं सिक्सटी वन सीरीज के या फिर एट्टी वन सीरीज के मदरबोर्ड लगाकर। मैं आपको इन दोनों टाइप के पीसीस का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहे तो वहां से जाके चेकआउट कर लीजिएगा। और अगर आपसे पॉसिबल हो तो इसके साथ एक यूपीएस परचेस जरूर कर लीजिएगा। अगर आपके घर में इन्वर्टर है तो आपको यूपीएस की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर इन्वर्टर नहीं है तो यूपीएस जरूर लगा लीजिएगा, क्योंकि यूपीएस अगर रहता है तो हमारा जो पीसी होता है उसकी लाइफ बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, वो बहुत ज्यादा दिन तक चलता है। आप इसके ऊपर इस तरह से मॉनिटर भी रख सकते हैं। ये देखिए गाइस, ये दिखने में भी कितना बढ़िया लग रहा है। और गाइस इस पीसी के साथ आपको मॉनिटर भी अगर परचेस करना है तो आपको Amazon पर ही लगभग चार साढ़े चार हजार रुपए के अंदर नाइनटीन इंच के मॉनिटर मिल जाएंगे, जो कि काफी बड़ा है। और अगर आप उससे भी बड़ा या फिर उससे छोटा भी मॉनिटर लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। मैं कुछ अच्छी मॉनिटर्स के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहे तो वहां से चेकआउट कर लीजिएगा। तो गाइस आई होप कि आपको ये पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।